सो हेलो ट्रेडर, कैसे हैं आप सभी? सो, आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंफॉर्मेटिव होने वाली है। क्यों? मैं आपको बता देता हूं इस वीडियो में आपको क्या-क्या सीखने को मिल सकता है। मिल सकता नहीं, मिलेगा ही। सबसे पहले देखो, आप मुझे कमेंट करते हैं और एक सर ने मुझे कमेंट किया है, हिमांशु ने, और वो कमेंट यार काफ़ी दिनों से मेरे पास रखा हुआ था, तो आज मैंने उसको ऊपर वीडियो बनाने का सोचा है। और वैसे तो यार लाइव Trading की वीडियो मैं छोड़ता ही रहूँगा, छोड़ता ही रहूँगा, उससे तो कुछ फ़र्क होगा नहीं, लेकिन ये चीज़ें जानना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मैं आपको एक बार बता देता हूँ कि हिमांशु सर ने क्या-क्या क्वेश्चन किए हैं। सबसे पहले उनका कहना है कि psychology नंबर ड्रॉ कैसे करते हैं, या फिर आप ये भी कह सकते हो कि psychology नंबर आखिरकार होते क्या हैं, उन पर मार्केट रिएक्ट क्यों करती है, ये भी एक क्वेश्चन हो सकता है आपके मन में। अगर क्वेश्चन है तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, ये चीज़ें आपको सीखने को इस वीडियो में मिलने वाली है। Okay, second question, resistance resistance support कहाँ ड्रॉ करते हैं? सर का क्वेश्चन ये है कि रेसिस्टेंस और सपोर्ट, रेसिस्टेंस और सपोर्ट चार्ट पर कहाँ पर ड्रॉ करते हैं भाई? यहाँ पर ड्रॉ करें, यहाँ पर करें, कहाँ पर करें, कैसे पता करें? बिल्कुल एक्यूरेट सपोर्ट एंड रेसिस्टेंस, कोई दिक्कत नहीं है, ये वीडियो आपके लिए है। और आज ओ सॉरी आज इस वीडियो में कंप्लीट सारी चीज़ें मैं क्लियर तो नहीं कर सकता, तीन ही क्वेश्चन सर ने पूछे हैं। थर्ड क्वेश्चन है, जो मार्केट है उसका ट्रेंड कैसे पता करें? ट्रेंड, मार्केट का ट्रेंड का मतलब मार्केट ऊपर जा रहा है या फिर मार्केट नीचे आ रहा है या फिर मार्केट साइडवेज है, ये तीनों ट्रेंड है। जैसे कि इसको हम बोलेंगे, क्या बोलेंगे? अप ट्रेंड, इसको बोलेंगे डाउन ट्रेंड, इसको क्या बोलेंगे? इसको बोलेंगे साइडवेज ट्रेंड। ये तीन ट्रेंड है, लेकिन आपको तो पता होना चाहिए ना कि मार्केट का ट्रेंड क्या है। ट्रेंड नहीं पता, Trading कर रहे हो, पुट में ले रहे हो, कॉल में ले रहे हो, कुछ समझ में नहीं आ रहा किधर लें क्या लें, है ना। ये क्वेश्चन आपके मन में होगा, कोई दिक्कत नहीं है, वीडियो है आपके लिए बना रहा हूँ, कंप्लीट देखिएगा। ज़्यादा बकवास तो करता हूँ मैं, मुझे ऐसा लग रहा है <laughs> लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। पर देखो, सीखने वाले तो सीखते हैं और नहीं सीखने वाले भी सीखते हैं हमारी वीडियो में, तो तो वीडियो तो ऐसी ही बनेगी भाई, ठीक है ना। चलो कोई दिक्कत नहीं है, वीडियो स्टार्ट वीडियो तो स्टार्ट हो चुकी है। हाँ, अपना काम स्टार्ट करते हैं, ये चीज़ें हम जानने की कोशिश करेंगे। So thank you so much Himanshu sir, आपने कमेंट किया और ये क्वेश्चन हमारे सामने रखे। सो, मैं इनका रिप्लाई देने की कोशिश ज़रूर करूंगा वीडियो के थ्रू। सो, अगर आप देख रहे हैं तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, कमेंट करके, कमेंट। ओके, अभी देखो आपके सामने जो चार्ट है वो एक तरीके से क्या है भाई, वो एक तरीके से आ, कुछ बता रहा है हमें। मतलब क्या बता रहा है कि मार्केट किस तरह की परफॉर्मेंस आज किया है मार्केट ने, वो हमें चार्ट बता रहा है। और चार्ट में जो ये कैंडल दिख रही है आपको, बड़े बड़े ध्यान से सुनना, बहुत मजा आने वाला है। ये चाहे रेड हो या ग्रीन हो, ये हमें ये बताती है कि कब चार्ट ने किस तरीके की मूवमेंट की है। मतलब यहाँ पर कौन इंटरेस्ट है, ये ये कैंडल बताती है यहाँ पर बायर इंटरेस्ट है या सेलर इंटरेस्ट है, इस स्थान पर या इस जगह पर या इस रेसिस्टेंस पर या इस सपोर्ट पर, कहीं जैसे भी आप समझे कि इस वक्त जैसे कि मार्केट अभी यहाँ पर ट्रेड कर रहा है तो यहाँ पर कैंडल आपको बताएगी कि इस वक्त बायर मार्केट में ऊपर मार्केट को उठाना चाहता है या फिर सेलर मार्केट को नीचे गिराना चाहता है, कैंडल आपको वो बताएगी। मतलब कैंडल मार्केट की आपको एक्टिविटी बता सकती है, मार्केट का आ, मैं क्या बोलता हूँ, आगे जो आगे करने वाली है मार्केट, आगे क्या मार्केट ऊपर जाने वाली है या नीचे आने वाली है, मतलब क्या बुलिश या फिर बेरिश, ये सारी चीज़ें कैंडल आपको बता सकती है। ठीक है, अभी हमने बैंक निफ्टी का चार्ट ओपन किया है पाँच मिनट के टाइम फ्रेम में। एंड मैं आपका एक और क्वेश्चन क्लियर यहाँ पर कर देना चाहता हूँ कि जब भी हम Trading करते हैं, देखो जब भी हम Trading करते हैं तो आपका क्वेश्चन ये होगा कि हम यार किस टाइम फ्रेम में चार्ट ओपन करें। भाई साहब यार पाँच मिनट बेस्ट रहता है, एकदम बेस्ट रहता है, लेकिन मैं आपको बोलता हूँ पाँच मिनट की एक्यूरेसी अगर अस्सी परसेंट है तो बीस परसेंट कहाँ गई, उसका क्या करे भाई, सौ परसेंट क्यों नहीं है। तो एक काम करिएगा, पंद्रह मिनट का चार्ट भी ओपन करके बैठ जाइएगा, पंद्रह मिनट का भी बैठ जाइएगा और पाँच मिनट का भी बैठ जाइए, दोनों चार्ट ओपन करके बैठ जाइएगा। दो स्क्रीन होगी तो मज़ा आ जाएगा, क्योंकि जो चीज़ पंद्रह मिनट के कैंडल में दिखेगी वो पाँच मिनट के में नहीं दिखेगी, जो पाँच मिनट में दिखेगी वो पंद्रह मिनट में नहीं दिखेगी। तो इस तरीके से आप दोनों टाइम फ्रेम को ओपन करके रख सकते हैं, तो आप ट्रैप होने से भी बच सकते हैं। ठीक है ना, ध्यान रखिएगा। तो ये कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो चुका है। ओके, अभी देखो हमारा जो यार क्वेश्चन था उसको उठाना, यार तू क्या भगवान। ओके देखो देखो psychology नंबर बेसिकली उन नंबरों को कहते हैं जहां पर मार्केट मतलब सबसे ज्यादा रिएक्ट करती है, मतलब वहां जाने के बाद मार्केट रिएक्ट करती है, psychology नंबर वो होता है, मतलब चांसेस ज्यादा रहते हैं। मतलब जिस नंबर पर जो ट्रेडर होते हैं ना, बायर मान लो, ट्रेडर मान लो, वो बड़े बड़े इंस्टीट्यूट मान लो, संगठन मान लो, वो सबसे ज़्यादा एक्टिव होते हैं उन लेवल पर। देखो जो बैंक निफ्टी होती है वो लेवल होता है psychology नंबर, ध्यान से सुनना मैं आपको बता रहा हूँ, अड़तालीस हज़ार, ठीक है ना, अड़तालीस हज़ार जो हज़ार के नंबर है, जैसे कि अड़तालीस हज़ार हो गया, अड़तालीस हज़ार पाँच सौ, पाँच सौ और हज़ार के जो लेवल है, हज़ार और पाँच सौ को मान के चलते हैं बैंक निफ्टी में। सो ये दो लेवल जब भी आप देखेंगे मार्केट यहाँ पर कुछ अलग ही रिएक्ट करेगी। जो बड़े बड़े इन्वेस्टर होते हैं वो तो या तो यहाँ पर एंटर करेंगे, वो या यहाँ पर एंटर करेंगे। ये बैंक निफ्टी में ये जो दो नंबर है, एक हज़ार का और पाँच सौ का, ये जो लेवल है, ये नंबर है, चाहे वो अड़तालीस हज़ार का हो, चाहे वो उनचास हज़ार का हो, चाहे वो पचास हज़ार का हो, चाहे वो साठ हज़ार का हो, या फिर वो चाहे पैंतालीस हज़ार पाँच सौ का हो, वो चाहे चालीस हज़ार पाँच सौ का हो, ठीक है ना। तो ये लेवल psychology नंबर होते हैं बैंक निफ्टी में। अब देखो मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ कि psychology नंबर ये होते हैं, इतना आपको पता चल गया, और इन नंबरों पर ज़्यादा एक्टिव रहते हैं। जो बड़े-बड़े ट्रेडर होते हैं ना वो इन नंबर के ऊपर ज़्यादा एक्टिव रहते हैं। अब मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ। सबसे पहले आपको psychology, psychology नंबर ड्रॉ करने के लिए एक काम करना है, जो भी टाइम फ्रेम है ना उसको बड़ा कर लेना है। जैसे कि पाँच मिनट है ना, उसको पंद्रह मिनट कर लेना है। अब मैं यहाँ पर पंद्रह मिनट कर लेता हूँ। पंद्रह मिनट जैसे ही करता हूँ तो मैं आपको एक चीज़ दिखाने की कोशिश करता हूँ। देखो एक मिनट रुकना, इसको मैं और थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ ताकि और कुछ चीज़ें आपको देखने को बड़ी आसान, मतलब समझ जाओ आप अच्छे तरीके से। इसको और जूम कर लेता हूँ मैं, और यहाँ पर मैंने जूम कर लिया। अब देखो, अब मैं जो ये हॉरिजॉन्टल लाइन है ना, इस पर मैं नंबर लिखूंगा। यहाँ पर एक नंबर लिखूंगा, यहाँ पर अड़तालीस हज़ार का नंबर लिखा हुआ है। मैं यहाँ पर ना देख, आप देखना, मैं यहाँ पर लिखूंगा अब सैंतालीस हज़ार पाँच सौ का। ये सैंतालीस हज़ार पाँच सौ मैंने टाइप कर दिया है। अब मैं ओके करूँगा यहाँ पर, तो मैंने यहाँ पर ओके पर क्लिक कर दिया। अभी ये जो अभी ड्रॉ लाइन हुई है, ये सैंतालीस हज़ार पाँच सौ पर लाइन ड्रॉ हुई है। ये वाली, ये वाली जो लाइन ड्रॉ हुई है सैंतालीस हज़ार पाँच सौ पर। अब देखो मार्केट ने यहाँ पर किस तरीके से रिएक्ट किया है, यहाँ पर मार्केट ने किस तरीके से रिएक्ट किया है, यहाँ पर देख सकते हो, आप खुद ही देख सकते हो। यहाँ पर, यहाँ पर देखो, ये देखो थोड़ा बहुत हो जाता है। कभी आप ऐसा समझो कि बिल्कुल एक्यूरेट होना चाहिए, नहीं नहीं ऐसा नहीं होगा, एक्यूरेट नहीं, बिल्कुल थोड़ा बहुत हो सकता है। यहाँ पर देखो इसी नंबर से मार्केट ऊपर गई है, इसको फिर से रिटेस्ट किया है मार्केट ने, है ना। ये यहाँ पर नीचे की तरफ आ गई थी, तो ये नंबर हम आपको दिखा देते हैं कौन सा है। ये नंबर सैंतालीस हज़ार पाँच सौ का है, ठीक है ना। एक और हॉरिजॉन्टल लाइन मैं आपको ड्रॉ करके दिखाता हूँ। यहाँ पर हॉरिजॉन्टल लाइन एंड ये मैंने यहाँ पर ड्रॉ कर दिया, और इसको मैं यहाँ पर एक मिनट रुकना, सैंतालीस हज़ार कर देता हूँ। यहाँ पर सैंतालीस हज़ार, ये यहाँ पर मैंने सैंतालीस हज़ार कर दिया। और यहाँ पर देखो मैंने सैंतालीस हज़ार जैसे ही लगाया तो यहाँ पर अपनी सेकंड हॉरिजॉन्टल लाइन भी यहाँ पर लग चुकी है। अब आप यहाँ पर देखो किस तरीके से परफॉर्मेंस हो रहा है, आप खुद ही देख सकते हो। यहाँ पर देखो, देखो यहाँ पर देखो मार्केट यहाँ पर आती है, बिल्कुल एक्यूरेट दिख गया आपको, मार्केट यहीं से उठती है। कौन सा नंबर है ये? सैंतालीस हजार का नंबर है ये। कौन सा है? सैंतालीस हजार का। यहाँ पर देख सकते हो सैंतालीस हजार के नीचे थोड़ी सी नीचे जाती है, लेकिन सैंतालीस हजार के नंबर पर जैसे ही ऊपर आती है तो मार्केट ऊपर ही निकल जाती है। यहाँ पर भी देख सकते हो आप, यहाँ पर भी मार्केट ने रिएक्ट किया है सैंतालीस हजार के नंबर पर। तो जो बैंक निफ्टी का जो हज़ार का नंबर होता है, हज़ार का और पाँच सौ का नंबर होता है, इन नंबर पर हम काफ़ी अच्छा प्रॉफिट कर सकते हैं। अगर मार्केट यहाँ पर कभी भी आती है यहाँ पर कभी भी इन नंबर पर आती है, जैसे कि हज़ार का और पाँच सौ का नंबर होता है, उन नंबर पर आती है तो मार्केट के चांसेस रहते हैं कि या तो वो इन नंबरों का सपोर्ट ले या फिर वो इन नंबरों का रेसिस्टेंस ले। अगर मार्केट नीचे से ऊपर जा रही है, 500 का लेवल आ गया है, जैसे कि सैंतालीस पाँच सौ का, अड़तालीस पाँच सौ का, तो मार्केट अगर अप ट्रेंड में है, अगर मार्केट अप ट्रेंड में है तो 500 के लेवल पर रिएक्ट करेगी ही। लेकिन हम ये एक्सेप्ट नहीं कर सकते कि मार्केट 500 के लेवल से नीचे आएगी। अगर मार्केट अप ट्रेंड में है तो हम ये एक्सेप्ट नहीं कर सकते, ये एक्सेप्ट हम नहीं कर सकते। हाँ, हम ये एक्सेप्ट कर सकते हैं कि 500 के लेवल को मार्केट सपोर्ट माने या फिर इस लेवल के ऊपर निकल के और यहाँ पर रिटेस्ट करे और फिर से मार्केट ऊपर जाए। हम यहाँ पर बाइंग की सोच सकते हैं, ना कि सेल की। क्यों? क्योंकि मार्केट अप ट्रेंड में है, तो अप ट्रेंड में हम डाउन ट्रेंड का क्या नेगेटिव कैसे हो सकते हैं। इसके साथ आपको ट्रेंड का भी पता होना चाहिए, तभी मजा आएगा Trading करने में। इतना आप समझ गए, क्लियर हो गया। यहाँ पर देख सकते हो किस तरीके से मार्केट इनको फॉलो करती है नंबरों को। अब मैं यहाँ पर मैं ऊपर का नंबर लगाने वाला हूँ, मतलब ऊपर यहाँ पर मैं टाइप करने वाला हूँ, जैसे कि मैं इसी को ही टाइप करता हूँ। चलो नहीं, एक और ले लेता हूँ, हॉरिजॉन्टल लाइन लेता हूँ। यहाँ पर मैं इस पर मैं लिखूंगा, इस पर मैं नंबर लिखूंगा अड़तालीस हज़ार पाँच सौ का। ये एक psychology नंबर है, अड़तालीस हज़ार पाँच सौ का एक psychology नंबर है। ओके पर क्लिक करता हूँ, ये देखो यहाँ पर मैंने अड़तालीस हज़ार पाँच सौ का नंबर लगा लिया है और ये यहाँ पर आप देख सकते हो, मैं इसको बड़ा कर लेता हूँ। हम्म, यहाँ पर देखो, ये देखो, हाँ ये हो गया। अब देखो मार्केट ने यहाँ पर किस तरीके से रिएक्ट किया, आप खुद ही देख सकते हो। देखो मैं जूम करके आपको दिखा देता हूँ। देखो मार्केट ने psychology नंबर को किस तरीके से, देखो आप खुद ही देख लो। देखो यहाँ पर हम यहाँ से शुरू करते हैं, यहाँ पर देखो मार्केट यहाँ पर जाता है, देखो मार्केट यहाँ पर जाता है, जाने के बाद मार्केट किस तरीके से इसको सपोर्ट मानता है बार बार इसी नंबर को। क्यों? क्योंकि अड़तालीस हज़ार पाँच सौ का एक psychology नंबर है, मानते हो। आपको पता होना चाहिए कि मार्केट का ट्रेंड क्या है। मार्केट का ट्रेंड यहीं तक है। ये जो आप लाइन देख रहे हो ना रेड वाली, ये एक ट्रेंड लाइन है, यानी पीछे से आ रहा है, ट्रेंड लाइन पीछे से ही फॉलो करके मार्केट आ रही है कि जब भी इस ट्रेंड लाइन के आसपास आएगा मार्केट नीचे जाएगी ही जाएगी। लेकिन जो एक psychology नंबर होते हैं ना, उन पर ना बायर और सेलर दोनों बैठे रहते हैं, एक्टिव सबसे ज़्यादा होते हैं। यहाँ पर सबसे ज़्यादा रिएक्ट करती है मार्केट। देखो मार्केट यहाँ से स्टार्ट होती है, लेकिन रिएक्ट मार्केट कहाँ करती है? नंबर पर। ऊपर जाती है, नीचे आती है। देखो रिएक्ट कहाँ पर करती है? psychology नंबर पर। यहाँ पर बीच में नहीं किया, यहाँ तो ऊपर सीधी ऊपर गई है, थोड़ा थोड़ा मतलब बीच में रेड कैंडल कभी ग्रीन कैंडल बना बनाकर सीधी ऊपर गई है, लेकिन रिएक्ट इसी psychology नंबर पर किया है। और उसके बाद मार्केट ने जैसे इसको नीचे की तरफ क्रॉस किया, यानी ब्रेक डाउन दिया तो मार्केट सीधा नीचे की तरफ यहाँ पर आती है। और ये सेकंड जो psychology नंबर है वो है सैंतालीस हज़ार पाँच सौ का, ये वाला यहाँ पर मार्केट आके रुकती है और यहाँ पर ही मार्केट सस्टेंस करती है। फिर भी इस नंबर से मार्केट उठने की कोशिश करती है, लेकिन अभी तो ट्रेंड डाउन है, ये वाला ट्रेंड डाउन है, तो हम ऊपर का कैसे सोच सकते हैं? हम ये सोचेंगे कि मार्केट अगर यहाँ पर रिएक्ट कर रही है, psychology नंबर से ऊपर जा रही है, तो चांसेस नहीं है इतने, क्योंकि ट्रेंड अभी कंटिन्यू है, डाउन ट्रेंड है। तो हमें पुट का सोचना है ना कि कॉल का। अगर कॉल का दिखता भी है तो स्कैल्पिंग कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा बड़े टारगेट के लिए नहीं रख सकते, है ना। तो मार्केट नीचे आता है और फिर last psychology number, last psychology number सैंतालीस हज़ार से मार्केट यहीं से अपनी रैली बना देता है ऊपर की साइड और सीधा ऊपर की साइड जाता है। जाने के बाद फिर से मार्केट कहाँ पर रिएक्ट करता है, फिर से मार्केट कहाँ पर रिएक्ट करता है, एक मिनट रुकना, फिर से मार्केट रिएक्ट करता है, हम्म, एक मिनट रुकना, हम्म, ये यहाँ पर, हाँ, फिर से मार्केट रिएक्ट करता है अड़तालीस हज़ार पाँच सौ के लेवल पर, यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर मार्केट रिएक्ट करता है, नीचे आने की भी कोशिश करता है, आप खुद भी देख सकते हो। यहाँ पर मार्केट नीचे आता है, रिटेस्ट करता है, इस लेवल को रिटेस्ट करता है, फिर नीचे आता है, लेकिन नीचे प्रॉपर नहीं आ पाता। क्यों? क्योंकि psychology नंबर पर ना मार्केट ज़्यादा ही रिएक्ट करेगी, मार्केट ज़्यादा ही रिएक्ट करेगी। तो यहाँ से हम डाउन ट्रेंड का कैसे सोच सकते हैं? हम तो अप ट्रेंड में हैं, जब तक इस ट्रेंड लाइन को मार्केट छू ना ले, जब तक हम अप ट्रेंड में हैं। तो मार्केट यहीं से इस psychology नंबर पर थोड़ा रिएक्ट करती है, एक दिन दो दिन रिएक्ट करती है, उसके बाद मार्केट इसको ऊपर की तरफ ब्रेकआउट देती है और इस लेवल को ऊपर की तरफ क्रॉस करती है। सो जैसे ही psychology नंबर से मार्केट निकलती है, एक बात आपको मैं और बताता हूँ, कभी भी मार्केट हज़ार और पाँच सौ के लेवल से निकलती है ना, तो वो नीचे पीछे मुड़कर नहीं देखती। हाँ, छोटे मोटे डाउन आपको देखने को मिल सकते हैं, छोटा सौ पॉइंट का दो सौ पॉइंट का नीचे आ सकती है, लेकिन प्रॉपर वो ऊपर ही जाएगी। अगर वो 500 से निकल गई ना तो वो हज़ार के पास ज़रूर जाएगी, वो हज़ार को छूने ज़रूर जाएगी। अब यहाँ पर 500 के आसपास मार्केट ने काफ़ी टाइम तक रिएक्ट किया है, उसके बाद मार्केट सीधा कहाँ तक, सीधा पचास हज़ार के लेवल, सीधा पचास हज़ार के लेवल नहीं, पचास हज़ार तो यहाँ पर, हाँ सीधा पचास हज़ार के लेवल को टच किया। देखो टच किया ना, मार्केट यहाँ से भी आ सकती थी, लेकिन मार्केट ने पचास हज़ार के लेवल को जैसे ही टच किया तो मार्केट ने फिर नीचे की तरफ सुर्रा बना दिया, नीचे की तरफ सुर्रा बना दिया। पचास हज़ार का एक psychology नंबर है, क्यों? क्योंकि हज़ार का है, तो मार्केट फिर नीचे आती है, यहाँ पर आती है ना, तो मार्केट जब भी फिर इस लेवल पर आती है, यहाँ पर देखो थोड़ा बहुत हो, हो जाता है, बिल्कुल एक्यूरेट मत सोचना कि एक्यूरेट होगा शेयर मार्केट में, एक्यूरेट नहीं होगा कुछ भी। मार्केट फिर से इस लेवल को यहाँ पर आसपास अड़तालीस हज़ार छः सौ, अड़तालीस हज़ार सात सौ के आसपास मार्केट यहाँ से फिर से ऊपर की तरफ जाती है और फिर से मार्केट यहाँ पर नीचे की तरफ आती है। लेकिन ट्रेंड तो डाउन है, तो हम ऊपर का नहीं सोच सकते ना, नीचे का ज़्यादा ज़्यादा सोचना है हमें। अगर हंड्रेड परसेंट में तो हमें सत्तर परसेंट नीचे का सोचना है, तीस परसेंट थोड़ा बहुत हो जाता है ऊपर नीचे, लेकिन सत्तर परसेंट ज़्यादा हमें सिर्फ कहाँ पर फोकस करना है, नीचे का, क्योंकि मार्केट यहाँ से डाउन ट्रेंड में है।
ठीक है ना। अब इसके साथ साथ आपको psychology नंबर के साथ साथ down trend, up trend, sideways, ये सारी चीज़ें भी जाननी पड़ेगी, तभी आप इन चीज़ों के ऊपर काम कर सकते हो और प्रॉफिट कर सकते हो, इससे पहले नहीं कर सकते। अब देखो, मेरी आप Trading वीडियो देखते होंगे तो मैं Market के खिलाफ कभी भी जाता हूँ ना, पहले जाया करता मैं तो मैं लॉस लेके बैठ जाता था। अब मैं आपको दिखाता हूँ Market का Trend कैसे पता करते हैं। इतना तो आपको पता चल गया होगा कि psychology नंबर क्या होता है और कैसे बिहेव करता है, इतना तो आपको पता चल गया। उम्मीद करता हूँ वीडियो काफ़ी बड़ी हो जाएगी, मुझे पता है, लेकिन सीखने को काफ़ी कुछ मिलेगा भाई, सच्ची झूठ नहीं बोल रहा। अब देखो मैं आपको क्या बताता हूँ, साथ में मैं आपको Trend बताता हूँ। देखो Trend आप कैसे निकालोगे, Trend कभी भी चेक करो ना, मतलब Trend, Market का Trend क्या है, Trend का मतलब आपको नहीं पता, मैं आपको बता देता हूँ। देखो अभी मान के चलो आ, क्या बताऊँ आपको, जैसे कि मान के चलो आपने देखा होगा कि कुछ साल पहले, कुछ साल पहले जो पैंट होती थी ना, जो पैंट होती थी, मैं आपको बना के दिखा देता हूँ, ऐसे आती तो नहीं है मुझे, आ, हाँ, जो पैंट होती थी ना वो इस तरीके की होती थी यार। <clears throat> किस तरीके की, इस तरीके की होती थी, इस तरीके की पैंट होती थी, आपने देखा होगा, है ना, इस तरीके की पैंट होती थी, इस तरह। ये ये वाला सिस्टम नीचे का, जो हम बड़े बड़े आदमी थे, मतलब बड़े बड़े नहीं, पहले ज़माने के जो लोग थे वो इस तरीके की पैंट पहना करते थे, नीचे नीचे की तरफ खुल, नीचे की तरफ खुला, जो क्या कहते हैं इसको, नीचे की तरफ, अरे यार ये मैं भूल गया क्या, तो ये ये Trend था उस वक्त, ये Trend था कि हाँ भाई सभी ऐसा पहनते हैं तो हम भी ऐसा पहनेंगे, तो उस वक्त ये Trend था। अब Trend कभी कंटिन्यू रह सकता है? आप ही मुझे बताइए कि ये Trend कब तक कंटिन्यू रहा भाई साहब, कोई तो टाइम होगा, या फिर मान के चलो 2000, मतलब सन मान के चलते हैं ये एक साल चलने वाला है, डेढ़ साल चलने वाला है। Trend का टाइम होता है, मतलब वो कभी भी चेंज हो सकता है, कोई वो नहीं है कि अभी चेंज हो जाए, वो कभी भी चेंज हो सकता है, लेकिन Trend आपको पता होना चाहिए। अब तब ये Trend था, अब कौन सा Trend है? अब भाई जो Trend है वो मैं आपको बता देता हूँ। अरे भाई सही बनना, अब जो Trend है वो ये वाला Trend है। अरे कैसा बन रहा है, मतलब जो आप समझ रहे होंगे जो मैं आपको बताना चाहता हूँ। अब जो Trend है वो इस तरीके का है, इस तरीके का है, मतलब जो नीचे का सिस्टम, मतलब ये है ना, ये ये बिल्कुल पजामी जैसी बना लेना। अब ये Trend था कुछ महीने पहले, आपने देखा होगा कि कुछ दिन, मत दिन तो नहीं, महीने पहले दाढ़ी का Trend था, मतलब कुछ अलग सी शेप दाढ़ी बना ले, बना लेना, तो वो Trend है, वो Trend फॉलो करता है और फॉलो करना पड़ता है हमें, तो वो आपको बताना, ये है Trend. अब Market का भी Trend होता है, हर चीज़ का Trend होता है, मोबाइल का भी Trend होता है, आ, किसी भी चीज़ का Trend मान सकते हो, कपड़ों का Trend हो सकता है, <laughs> हर चीज़ का Trend होता है, तो Market का भी Trend ही है। तो सबसे पहले Trend को फॉलो करने के लिए, Trend को चेक करने के लिए आपको क्या करना है, हमें बड़े टाइम फ्रेम में देखना है। लाइक पंद्रह मिनट के चार्ट फ्रेम में या वन डे के चार्ट फ्रेम में या फिर वन वीक के चार्ट फ्रेम में भी देख सकते हो, अच्छा रहेगा। वन वीक, वन डे और पंद्रह मिनट के चार्ट फ्रेम में, ये तीनों टाइम फ्रेम में आपको ट्रेंड चेक करना है मार्केट का। अभी मैं यहाँ पर पंद्रह मिनट का चार्ट ओपन किया हूँ, तो ये एक मार्केट चैनल पर चल रहा है, एक चैनल में चल रहा है, चैनल में चल रहा है। यहाँ से, यहाँ से मार्केट जब भी आता है यहाँ पर, तो मार्केट अप ट्रेंड में हो जाता है। यहाँ पर मार्केट जब भी आता है, ये टेढ़ा हो गया, ये इस तरीके से आता, इस तरीके से यहाँ पर जब भी आता है मार्केट तो अप ट्रेंड हो जाता है। यहाँ पर मार्केट आता है जब भी तो डाउन ट्रेंड हो जाता है। समझ गए? तो अभी मार्केट का क्या चल रहा है बताइए आप मुझे, अभी मार्केट का क्या चल रहा है? सिंपल सा अगर मैं आपको बताऊं, एक बार ट्रेंड लाइन ड्रॉ करके दिखा देता हूं। अरे भाई साहब ये देखो, ये स्पोर्ट है, रेड नहीं भाई साहब, इसको हम ग्रीन कर लेते हैं। अभी देखो, अब मुझे बताइए कौन सा ट्रेंड चला हुआ है मार्केट का। सिंपल भाई, ट्रेंड कौन सा चला है? अप ट्रेंड। यहाँ से मार्केट ने अप ट्रेंड किया है। हाँ, मार्केट देखो फिर से आती है रिटेस्ट करने इस लेवल, इस ट्रेंड लाइन को फिर से मार्केट दो बार रिटेस्ट करती है, एक दो, एक दो तीन बार, तीन बार रिटेस्ट करने के बाद इस लेवल को, किस लेवल को, इस लेवल को ऊपर की तरफ ब्रेक देती है और मार्केट ऊपर की ऊपर निकल जाती है। अब यहाँ पर ना काफ़ी ट्रेडर कंफ्यूज थे कि मार्केट अप ट्रेंड में है या डाउन ट्रेंड में है। अगर आपको ट्रेंड निकालना आता ही नहीं है तो फिर ऐसे ही होगा ना। अब आप कभी भी पुट में ले लेते हो, कभी भी कॉल में ले लेते हो, कभी भी आप ऊपर का सोच रहे हो, कभी भी नीचे का सोच रहे हो। ज़्यादा एक्यूरेसी अप ट्रेंड की है तो यहाँ से अप ट्रेंड हुआ है मार्केट, तो हमें ऊपर का ही सोचना है ना कि नीचे का। यहाँ से भी मार्केट, ये मार्केट नहीं, यहाँ पर कुछ मतलब यहाँ से मत जाना तो मार्केट को यहीं से था सीधा, लेकिन जो दिक्कत आती है ना बीच बीच में, कौन सी दिक्कत, जैसे कि न्यूज़ आ गई कोई, या कोई ऐसी बात हो गई ऑपरेटर के बीच में कि भाई नहीं जाना, नहीं जाने दे रहे वो अभी मार्केट को, तो ये तब होता है कि मार्केट नीचे से ही घूम आती है। लेकिन मार्केट ने इसको टेस्ट किया है, तीन बार टेस्ट करने के बाद, तीसरे टेस्ट करने के बाद मार्केट इस लेवल को ऊपर की तरफ ब्रेकआउट देती है और मार्केट ऊपर की तरफ निकल जाती है। अब मार्केट का जो अगला ये जो ये ट्रेंड है, मतलब मार्केट अब ऊपर ही जाएगी, तो मार्केट पचास हज़ार का लेवल यहाँ पर आता है, तो मार्केट आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों इस पचास हज़ार ले, पचास हज़ार के लेवल को छुएगी ही छुएगी। अभी मार्केट का अप ट्रेंड बना हुआ है, अगर इस लाइन को छुएगी तो मार्केट पचास हज़ार के ऊपर भी जा सकती है, वो लेवल हो सकता है पचास हज़ार पाँच सौ का भी हो सकता है। तो इस लेवल तक मार्केट अभी अप ट्रेंड में ही है, जब तक मार्केट इस ट्रेंड लाइन को टच ना कर दे मार्केट अप ट्रेंड में ही है। और यहाँ पर कोई इस तरीके का हमें यहाँ पर डाउनफॉल ना मिले तो मार्केट अप ट्रेंड में ही है, ना कि डाउन ट्रेंड में। तो इतना पता चल गया। अब मार्केट अप ट्रेंड में है तो हमें क्या नीचे का सोचना है, पुट का सेल करने का? बिल्कुल नहीं। अगर दिखता है थोड़ा बहुत आप स्कैल्पिंग कर सकते हैं, बड़े टारगेट नहीं। तो ये आपको ट्रेंड पता चल गया। और इससे आसान तरीके से और आप अगर जानना चाहते हो और जानना चाहते हो तो आपको क्या करना है, आप मैं आपको बताता हूँ। पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम को हटाकर यहाँ पर कर लेना है आपको वन डे, एकदम बेस्ट रहेगा। वन डे में भी आपको दिख जाएगा कि मार्केट अभी किस तरीके का ट्रेंड फॉलो कर रहा है। अगर मैं आपको वन डे के टाइम फ्रेम में दिखाता हूँ, एक मिनट रुकना, यहाँ पर मैं वन डे के टाइम फ्रेम में आपको दिखा देता हूँ। ये देखो, ये है जो भी कैंडल आपको दिख रही है, ये सारी की सारी वन डे में है, मतलब एक दिन की है सारी की सारी जो भी कैंडल आपको दिख रही है। अभी मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। देखो यहाँ पर जो भी कैंडल आपको दिख रही है वो एक दिन की, एक दिन के टाइम फ्रेम में। अभी देखो, देखो ये देखो, ये अभी मार्केट यहाँ से अप ट्रेंड हो गई है। यहाँ से देखो मार्केट ने साइडवेज किया कई दिनों तक, यहाँ पर मार्केट साइडवेज चली है और फिर इस लेवल को मार्केट ने ऊपर की तरफ ब्रेकआउट दिया है। यहाँ पर देखो मार्केट इस ट्रेंड लाइन को फॉलो कर रही है ना, बिल्कुल एक्यूरेट आपको दिख रहा है, बिल्कुल एक्यूरेट समझ में आ रहा है। और ये एक चैनल है, ये एक चैनल है, ठीक है ना। इस चैनल में जब भी मार्केट रहेगी तो ऐसे ही चलती रहेगी, ऊपर नीचे ऊपर नीचे। सो जब भी इस चैनल का ऊपर की तरफ ब्रेकआउट दे, रिटेस्ट करे, तो मार्केट तभी निकलेगी ऊपर की तरफ। नीचे की तरफ जब भी ब्रेक डाउन दे, रिटेस्ट करे, तब नीचे की तरफ निकलेगी। तो अभी ये इस चैनल के अंदर ही है और मार्केट अभी अप ट्रेंड में है। जब तक इस पॉइंट को टेस्ट ना कर ले मार्केट, उस जब तक मार्केट अप ट्रेंड में ही है। इतना समझ गए आप? हाँ, मार्केट साइडवेज रह सकती है बीच में, यहाँ पर साइडवेज, जैसे कि देखो यहाँ पर मार्केट ने साइडवेज रखा, यहाँ पर मार्केट को साइडवेज रखा है ना, यहाँ पर मार्केट को साइडवेज रखा। देखो यहाँ पर दो दिन मार्केट को साइडवेज, यहाँ पर देखो कितने दिन मार्केट को साइडवेज रखा, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, लगभग दस दिन मार्केट साइडवेज रही है, है ना। ग्यारहवें दिन जाकर मार्केट ने यहाँ पर एक थोड़ी सी हमें बुलिश कैंडल देखने को मिली है, थोड़ी सी मिली है ना। लेकिन ये देखो कि इस ट्रेंड लाइन से बार बार मार्केट में बाइंग आ रही थी। ट्रेंड लाइन पर कौन कौन बैठे हैं? बायर। बायर अपने कब्जा करके बैठे हैं कि जब भी इस ट्रेंड लाइन पर आएंगे मार्केट आएगी, हम बाय करेंगे बाय, तो मार्केट यहाँ से तभी बुलिश हो जाती है। और यहाँ पर बैठे हैं सेलर, या फिर ये जो बायर हैं यहाँ पर ये मार्केट को यहाँ पर लेके जाते हैं और इस लेवल पर सेल कर देते हैं, यहाँ पर सेल कर देते हैं, यहाँ पर सेल, यहाँ पर फिर बाय, वहाँ पर सेल, यहाँ पर बाय, यहाँ पर सेल, बाय सेल। अब आपका क्वेश्चन ये भी होगा कि सपोर्ट रेसिस्टेंस कैसे ड्रॉ करते हैं। ये सपोर्ट रेसिस्टेंस ही है, जहां से मार्केट गिरती है ना वो रेसिस्टेंस होता है, जहां से मार्केट उठती है वो सपोर्ट होता है। आइए मैं आपको बताता हूं। देखो अब सपोर्ट रेसिस्टेंस क्या होता है। बेसिकली रेसिस्टेंस वो होता है जहां से मार्केट में सेलिंग के चांसेस रहते हैं, और, और रेसिस्टेंस और सपोर्ट वो होता है जहां से मार्केट में बाइंग के चांसेस होते हैं। मतलब सपोर्ट से मार्केट के उठने के चांसेस रहते हैं और रेसिस्टेंस से मार्केट के गिरने के चांसेस रहते हैं। अब रेसिस्टेंस और सपोर्ट कैसे ड्रॉ करते हैं और कैसे पता करें, ये देखो। अब जो रेसिस्टेंस बनेगा, सबसे पहले रेसिस्टेंस जब भी बनेगा तो आपको ये दिखेगा कि मार्केट कहाँ से गिर रही है भाई। देखो यहाँ से मार्केट गिरी है भाई साहब, तो यहाँ पर यहाँ तक मार्केट यहाँ तक गिरी है, यहाँ से मार्केट उठी है और यहाँ तक गई है, यहाँ तक जाने के बाद मार्केट ऊपर क्यों नहीं गई और नीचे आ गई यार। तो ये क्या बन गया, ये बन गया रेसिस्टेंस। मतलब रेसिस्टेंस का मतलब जहाँ पर सेलर बैठे होते हैं अपनी पोजीशन बनाए कि जब भी इस लेवल पर मार्केट आएगा हम सेल कर देंगे। और यहाँ पर कौन बैठे हैं, सपोर्ट बायर। ये क्या है, सपोर्ट, जहां से मार्केट ऊपर की तरफ उठती है। तो यहाँ पर बैठे हैं बायर, वो बैठे हैं कि जब भी मार्केट यहाँ पर आएगा हम बाय करेंगे, सिंपल। सेकंड, अब हमें रेसिस्टेंस पता है, पहले से ही पता है, पहले से ही पता है कि रेसिस्टेंस कहाँ है भाई। रेसिस्टेंस इस लेवल पर है। ये लेवल इस तरीके से हॉरिजॉन्टल भी हो सकता है, ये लेवल इस तरीके से ट्रेंड लाइन भी हो सकती है। अगर मार्केट ट्रेंड लाइन को फॉलो कर रही है, पीछे से दो बॉटम है, टॉप है, दो टॉप अगर जोड़ लेते हो तो ट्रेंड लाइन बन जाती है। जैसे कि दो टॉप, पहला टॉप ये बन गया, सेकंड टॉप ये बन गया, फिर मार्केट नीचे आई है, ये इस तरीके से ट्रेंड लाइन फॉलो करती है। तो मार्केट अगली बार भी यहाँ से बाइंग आएगी तो इस ट्रेंड लाइन को छूने की कोशिश करेगी और फिर से मार्केट यहाँ से नीचे आने की कोशिश करेगी और फिर से इस लेवल को सपोर्ट मानकर यहाँ से उठने की कोशिश करेगी। तो ये बन गया अपना रेसिस्टेंस और ये बन गया अपना सपोर्ट। अब ये तो भाई आपने एक दिन के चार्ट फ्रेम में दिखा दिया। अब चलो मैं आपको 15 मिनट के चार्ट फ्रेम में या फिर 5 मिनट के टाइम फ्रेम में दिखा देता हूँ, क्योंकि Trading तो हम एक दिन के चार्ट को थोड़ी ना देख के करते हैं, Trading तो हम 5 मिनट के टाइम फ्रेम को देखने देख कर करते हैं। तो छोटे टाइम फ्रेम में भी आपको यही चीज़ देखनी है, छोटे टाइम फ्रेम में भी आपको यही चीज़ देखनी है। अब देखो मैं आपको दिखा देता हूँ, ये मैंने 5 मिनट का टाइम फ्रेम ओपन किया है, मतलब जो भी यहाँ पर ये कैंडल बन रही है 5 मिनट की बन रही है। अभी देखो हम यहाँ पर पीछे का सिस्टम देखेंगे, पीछे का सिस्टम, क्योंकि रेसिस्टेंस और सपोर्ट हमें पता है। हम यहाँ पर पीछे का सिस्टम देख, मैं यहाँ पर यार 5 मिनट का नहीं 15 मिनट का कर लेता हूँ। क्यों? क्योंकि थोड़ा सा आसान होगा चार्ट रीड करने में, थोड़ा सा आसान होगा। यहाँ पर मैंने अभी देखो मार्केट यहाँ से अप ट्रेंड में है, यहाँ पर देखो यहाँ से मार्केट अप ट्रेंड में है। अब देखो मार्केट ने यहाँ से रेसिस्टेंस लिया, एक तो मार्केट ने यहाँ पर बार बार मार्केट यहाँ से रेसिस्टेंस ले रही थी, देखो बार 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 इस लेवल के ऊपर चली गई, तो इस लेवल को फिर सपोर्ट मानकर बार बार इस लेवल को सपोर्ट मान रही थी, फिर यहाँ से नीचे आ गई, फिर यहाँ से मार्केट ने सपोर्ट लिया और फिर से मार्केट में यहाँ से बाइंग आई, अब की बार इस लेवल को ऊपर की तरफ ब्रेकआउट कर दिया। तो ये छोटा टाइम फ्रेम है, इसमें हमें पीछे का जो पहले मार्केट ने परफॉर्मेंस किया है, लाइक प्रीवियस डे, मतलब आज से पहले दिन जो मार्केट ने परफॉर्मेंस किया है, वो लेवल जो रेसिस्टेंस और सपोर्ट है उनको ड्रॉ करके हम अगले दिन के सपोर्ट रेसिस्टेंस को जान सकते हैं और उन लेवल पर मार्केट ज़रूर काम करती है। अभी देखो मार्केट यहाँ से डाउन ट्रेंड में थी, तो मार्केट यहाँ से स्विंग बना बना कर नीचे की तरफ आ रही थी। देखो ये मार्केट स्विंग बना बना कर नीचे की तरफ आ रही थी यहाँ पर, उसके बाद मार्केट यहाँ से बाइंग आती है और मार्केट यहाँ से रेसिस्टेंस लेता है। तो यहाँ पर प्रीवियस डे के चार्ट को अगर हम रीड करते हैं, उसके रेसिस्टेंस और सपोर्ट को पहले ही ड्रॉ कर लेते हैं, एक दिन पहले ही, मार्केट ओपन होने से पहले ही, तो अगले दिन हम उन लेवल पर काम कर सकते हैं, प्रॉफिट कर सकते हैं। मैं एक बार आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। ट्रेडर आप एक चीज़ देखो, यहाँ पर मैं आपको 15 मिनट के चार्ट फ्रेम में बता रहा हूँ। यहाँ पर देखो, मार आपको पता है कि मार्केट बार बार यहीं से ऊपर की तरफ जा रही है, तो आपको पता है कि ये ट्रेंड लाइन एक सपोर्ट का काम करेगी। तो जब भी मैं मार्केट यहाँ पर आएगी तो मार्केट में बाइंग आने के चांसेस फुल है। तो देखो, ये जब ये काम हुआ था तो इससे पहले मार्केट ने ये काम कर दिया था, मार्केट ने इस लेवल से ऊपर की तरफ बाइंग दिखा दी थी, देखो रिटेस्ट किया एंड ऊपर की तरफ मार्केट निकली। लेकिन मार्केट इस लेवल को क्या मान रही है, रेसिस्टेंस। तो इस काम, इस मतलब अगले दिन काम होने से पहले ही मार्केट का इस लेवल को अगर आप रेसिस्टेंस को ड्रॉ करके रख लेते इस तरीके से, तो यह देख सकते हो किस तरीके से ये मार्केट फॉलो कर रही है। देखो इस लेवल को मार्केट यहाँ पर देख सकते हो किस तरीके से बार बार ऊपर जाती है, नीचे आती है, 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 फिर इसको ऊपर की तरफ ब्रेकआउट करती है, लेकिन फिर यहाँ पर सस्टेंस कर, करती है, ऊपर नहीं जाती है, इस लेवल को सपोर्ट मानती है, फिर से ऊपर जाती है, फिर नीचे आती है, ब्रेकआउट ब्रेकडाउन दे देती है और फिर से मार्केट उसी लेवल पर आती है और फिर से मार्केट में यहाँ पर बायर आ जाते हैं। लेकिन आपको ये तो पता है ना कि यहाँ पर इस लेवल पर, इस ट्रेंड लाइन पर बायर है, तो यहाँ से आपकी बाइंग बन सकती है बिल्कुल आराम से। एक बुलिश कैंडल देखकर अच्छा सा स्टॉप लॉस लगाकर यहाँ से आप बाइंग कर सकते हो मार्केट में और देख सकते हो किस तरीके से बाइंग आई है। तो ये लेवल आप पहले ही ड्रॉ करके रख सकते हो। मान के चलो ये मार्केट का परफॉर्मेंस मार्केट ने किया, तो ये मार्केट अगले दिन ओपन होती है, तो उससे पहले आप ये लेवल ड्रॉ करके रख सकते हैं। ये लेवल देखो मार्केट किस तरीके से काम करती है इन लेवल पर, ये देख सकते हो, ये देखो बिल्कुल एक्यूरेट मार्केट इन्हीं लेवल पर काम करती है। ये देखो, ये देखो करती है ना, ये इन पर देखो। तो ये चीज़ें आपको सीखनी पड़ेगी। जैसे जैसे आप चा, चार्ट को टाइम देंगे ना तो आप सीख जाएंगे, ऑटोमेटिक आप सीख जाएंगे। स्पोर्ट रेसिस्टेंस पर क्या कहते हैं उसको, स्पोर्ट पर तो बाइंग होती है और रेसिस्टेंस पर सेलिंग होती है, ये रेसिस्टेंस है। सो सिंपल। उसके साथ साथ आप, आपको ट्रेंड का पता होना चाहिए मार्केट का कि ट्रेंड क्या है। ट्रेंड ये मार्केट अगर देखो यहाँ पर है ना तो आपको पता है मार्केट ऊपर जाएगा, ट्रेंड अप ट्रेंड है, तो यहाँ से हम बाइंग कर सकते हैं एक बुलिश कैंडल देखकर अच्छी सी कंफर्मेशन मिलने के बाद, ठीक है ना। हाँ, अगर ऊपर मार्केट की ट्रेंड लाइन जो बड़ी मैं आपको दिखा रहा था, अगर मार्केट यहाँ पर है तो आपको पता है ये रेसिस्टेंस है और ये ट्रेंड लाइन भी है और मार्केट यहाँ से डाउन ट्रेंड भी होने वाला है, तो यहाँ से हम अपनी सेल की पोजीशन बना सकते हैं अच्छी सी बेरिश कैंडलस्टिक पैटर्न देखकर, बढ़िया सी कंफर्मेशन मिलने के बाद, तीन चार चीज़ें मिलने के बाद आप कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि एक तो रेसिस्टेंस है, सेकंड यहाँ पर डाउन ट्रेंड भी क्रिएट होने वाला है। क्यों? क्योंकि यहीं से मार्केट पीछे के दिन से भी नीचे की तरफ गई थी, पीछे पहले दिन, तो मार्केट के चांसेस है यहाँ पर नीचे जाने के। पहला रेसिस्टेंस, सेकंड ये ट्रेंड लाइन और फिर डाउन ट्रेंड।
और साथ में आप ओआई भी ले लो, फिर ओआई के भी ऊपर मैं आपको एक वीडियो बनाकर दूंगा कि ओआई भी बहुत काम देते हैं Market में, सच्ची बहुत झूठ नहीं बोल रहा। वो रेसिस्टेंस पावरफुल है या फिर थोड़ा सा कमज़ोर है, ये आपको optionchain बता देगी, ओआई बता देगा। तो ओआई भी आपकी काफ़ी मदद करता है। तो काफ़ी कुछ चीज़ें यार आपको सीखने को मिली होगी आज की वीडियो में, उम्मीद करता हूँ। एंड आपका कोई क्वेश्चन है, कुछ समझ में नहीं आया है तो प्लीज़ मुझे ज़रूर बताइएगा। और भी काफ़ी क्वेश्चन है आप सभी के, मैं कवर करने की ज़रूर कोशिश करूँगा। और वीडियो ज़्यादा बड़ी हो गई, सो देखो बड़ी तो होगी ही, कुछ सीखना है तो यार टाइम तो देना ही पड़ेगा, है ना, इतना तो आप समझते हैं, ठीक है ना। अभी Market अप ट्रेंड में है, कोई दिक्कत नहीं है। आप जो भी है प्रीवियस डे के चार्ट को एनालिसिस करके उसके सपोर्ट रेसिस्टेंस को ड्रॉ जरूर कर लिए, मतलब कर लेना, ताकि अगले दिन आपको दिक्कत ना हो। कहने का मतलब है वहाँ पर फिर आपको काफ़ी बेनिफिट हो जाता है बाइंग और सेलिंग में, क्योंकि आपको पता होता है अभी ये Market अप ट्रेंड में है, तो मान के चलो अप ट्रेंड में है ना, तो Market अगर बाई चांस मान के चलो यहाँ पर आ भी गई, यहाँ पर देखो Market ने स्विंग बनाया है, ये लेवल है अड़तालीस हज़ार पाँच सौ के आसपास ही है, psychology नंबर के आसपास ही है ये। तो Market जब भी यहाँ पर आएगी तो चांसेस रहेंगे Market के यहाँ पर ऊपर जाने के। मान के चलो Market इस तरीके से आया तो चांसेस रहेंगे Market के ऊपर जाने के, लेकिन Market के लिए फिर ये वाला लेवल रेसिस्टेंस का काम करेगा। आपको पता है इस लेवल को ड्रॉ करके रख सकते हो। तो Market कभी भी इसको इस तरीके से नहीं तोड़ेगी, या तो Market ऊपर जाएगी, इसको रिटेस्ट करेगी फिर ऊपर जाएगी, या Market यहाँ पर काफ़ी टाइम बिताएगी, टाइम बिताने के बाद ऊपर की तरफ ब्रेकआउट देगी। इस तरीके से Market काम करती है। देखो इस लेवल को Market ने किस तरीके से काम किया है। मैं क्या बोल रहा हूँ, Market जब भी रेसिस्टेंस को तोड़ेगी ना ऊपर की तरफ, तो वो सीधी नहीं जाएगी, वो क्या करेगी, ऊपर जाएगी और फिर रिटेस्ट करेगी। देखो रिटेस्ट किया Market ने और फिर ऊपर गई है। ध्यान से देखो, इस लेवल को Market ने रिटेस्ट किया है, मैं आपको दिखाता हूँ। देखो ध्यान से गौर से देखना, ये देखो, अब देखो, अब देखो ध्यान से गौर से देखो, Market ने रिटेस्ट किया इस लेवल को, इस लेवल को। अगर आप पहले से ही इसको ड्रॉ करके रख लेते तो अच्छा होता। Market ऊपर जाती है, एक रेड कैंडल देती है, उसके बाद फिर से Market बुलिश, मानते हो ना। तो ये इस तरीके से काम करते हैं रेसिस्टेंस और सपोर्ट, काफ़ी मदद मिलती है ट्रेड करने में। सो, उम्मीद करता हूँ काफ़ी कुछ चीज़ें आपको सीखने को मिली होगी। ये वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पज़ के लिए थी, कोई रिकमेंडेशन नहीं है। मैं सिर्फ आपको सिखाना चाहता हूँ, आप अपने खुद का सेटअप भी बना सकते हैं, खुद एनालिसिस करिएगा, बहुत मज़ा आने वाला है। जो मैंने चीज़ें आपको बताई है प्लीज़ उन पर काम करिएगा तो प्रॉफिट आपका ज़रूर होगा। सही तरीके से काम करना और सही psychology, सही माइंड सेट से काम करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। Market में लालच बिल्कुल नहीं लाना है एंड ओवर चीज़ कुछ भी नहीं करनी है। ओवर कॉन्फिडेंस बिल्कुल बेकार, मतलब एकदम कॉन्फिडेंस आपके अंदर आ जाता है कि यार Market में तो बहुत पैसे हैं, मानता हूँ पैसे हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट भी आपको Market में लॉस दिखा सकता है, क्योंकि ओवर कॉन्फिडेंस में आप सही तरीके से सोच नहीं पाओगे। आपको सिर्फ प्रॉफिट दिखेगा, लॉस तो दिखेगा नहीं ना, लेकिन Market में तो लॉस भी है, है ना। तो वो सारी चीज़ें आपको देखनी पड़ती है एंड उसके बाद ही आपको एक अच्छे तरीके से अच्छे ट्रेडर के रूप में काम करना होता है और तभी आप आगे बढ़ पाते हो, अन्यथा आप रुक जाओगे, Market आपको भगा देगी। समझने की कोशिश करिएगा। सो आज के वीडियो में इतना ही। जय श्री कृष्णा सभी को। यहाँ तक वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री कृष्णा सभी को, bye bye, tata, see you.